मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का Onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। देखिए, SSC GD का जो अभी तक पैटर्न चल रहा है दोस्तों, उस पर आधारित मैं 25 संभावित प्रश्न लेकर आया हूं इस वीडियो में। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना और 25 में से कितना स्कोर कर पाते हैं आप लोग, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, क्योंकि 100% दोस्तों इसी प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। आज 17 जनवरी है और 17 जनवरी को भी इसी प्रकार के क्वेश्चंस आएंगे, तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखने के बाद में अपना स्कोर बताना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सी पंचवर्षीय योजना में उच्चतम वृद्धि दर हासिल हुई थी? तो ट्राई करके देखिए क्या सही आंसर रहता है इस क्वेश्चन का। मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 11वीं पंचवर्षीय योजना में। मेरे प्यारे दोस्तों, 11वीं पंचवर्षीय योजना में लक्ष्य लिया गया था 9% का, बट हासिल हुई थी 7.9%। मेरे प्यारे दोस्तों, 7.9% अभी तक की हाईएस्ट था, तो इसलिए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। दूसरा क्वेश्चन आता है, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे थे? बिल्कुल दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य और मौर्य साम्राज्य से संबंधित हर एक शिफ्ट में प्रश्न पूछे जा रहे हैं और ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा श्रवण बेलगोला, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। I hope कि आप सभी ने भी यही आंसर लगाया होगा। वीडियो को पॉज कर लेना दोस्तों अगर आपको ज़्यादा समय चाहिए तो। तीसरा क्वेश्चन आता है, उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य दोस्तों क्या है? देखिए, ऑलमोस्ट सभी राज्यों के दोस्तों लोक नृत्य पूछे जा चुके हैं, अभी तक उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य नहीं पूछा गया है, तो क्या पता अब अगली शिफ्ट में या आज ही ये लोक नृत्य पूछ लिया जाए। तो तीसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, देखिए रासलीला, रामलीला, नौटंकी, उपरोक्त सभी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये सभी दोस्तों उत्तर प्रदेश के लोक नृत्य हैं, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, मूल कर्तव्य किस देश से, देश के संविधान से लिए गए हैं? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मूल कर्तव्य से संबंधित कल भी क्वेश्चन पूछे गए थे, परसों भी पूछे गए थे, तो जल्दी से आंसर बताइए। मेरे प्यारे दोस्तों, मूल कर्तव्य किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो रूस के संविधान से, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों पांचवा क्वेश्चन आता है, जीवन जीने का अधिकार कौन सा अनुच्छेद देता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चंस 100% SSC GD पूछेगा। ये वाला क्वेश्चन पूछा नहीं गया अभी तक। ज़्यादातर क्वेश्चन दोस्तों मैंने इसमें वो लिए हैं जो पूछे जा सकते हैं, क्योंकि जो हो चुके हैं वो तो मैं करा ही रहा हूँ ना आपको रेगुलर। तो आप ट्राई करके देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा। पांचवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अनुच्छेद 21, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और जो हमारी PDF है दोस्तों 6000 क्वेश्चन आंसर्स वाली, इसमें दोस्तों 100% पूरा आपका पेपर कवर है। यानी कि, अ, कवर कैसे है दोस्तों ये भी समझ लीजिए। कई स्टूडेंट बोलते हैं कि सर आपने क्या पेपर बना दिया, भाई 6000 क्वेश्चन आंसर्स में मैंने पूरा history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, यानी कि मैंने केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शन कर दिया 6000 क्वेश्चन। तो अब इसमें से पेपर नहीं बनेगा तो फिर कहाँ से बनेगा, आप समझिए खुद।
है ना। तो इसको आप कैसे परचेज कर पाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और हमारी वेबसाइट पे भी जाके परचेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके भी परचेज कर सकते हैं। दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको टॉपिक वाइज भी, एनालिसिस भी और संभावित प्रश्नों की वीडियो भी मिल रही है। छठा क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? देखिए बंदरगाह से संबंधित कल भी क्वेश्चन पूछा गया था, तो राइट आंसर बताइए मेरे प्यारे दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? मुंबई बंदरगाह हो जाएगा सबसे बड़ा, चेन्नई दूसरे नंबर का और विशाखापट्टनम दोस्तों तीसरे का। यही तीन जो आ, मतलब स्टार्टिंग के पूछे जाते हैं, क्योंकि कल का जो बंदरगाह पूछा गया था वो विशाखापट्टनम बंदरगाह पूछा गया था, तो ये आपको याद रखना है। सातवां क्वेश्चन है दोस्तों, वांगला उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एग्जाम में आ सकता है। तो सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है अगर आप लोगों ने यहाँ पर ऑप्शन ए किया है मेघालय का। तो वांगला उत्सव दोस्तों किस राज्य में मनाया जाता है? मेघालय में। राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए आठवां क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? देखिए भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त वर्तमान में कौन क्या है ना, यहाँ से क्वेश्चन हर शिफ्ट में बन रहा है। मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा है दोस्तों कंप्लीट वीडियो देख लेना, उसमें मैंने 40-45 करा रखे हैं कवर, वर्तमान में कौन क्या है उनसे बाहर नहीं जाएगा, उसमें ये भी करा रखा है मैंने। आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी राजीव कुमार जी, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों नौवां क्वेश्चन आता है, पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन करेगा? तो नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा भाई? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए। नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा भारत, यानी कि option A is the right answer. दसवां क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के विदेश मंत्री कौन है? देखिए शिक्षा मंत्री पूछे जा चुके हैं, ठीक है ना, अलग-अलग मंत्री पूछे जा रहे हैं, कल भी पूछे गए थे, तो अभी तक विदेश मंत्री नहीं पूछे गए हैं, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। तो दसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही ईजी है यार, एस जयशंकर, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए ग्यारहवां क्वेश्चन आता है, मेक इन इंडिया योजना की शुरुआत कब हुई थी? योजना से संबंधित क्वेश्चन भी आपकी हर एक शिफ्ट में पूछा जा रहा है, रात ही मैंने वीडियो अपलोड की है सभी महत्वपूर्ण योजनाओं से संबंधित पर्सन की, तो उसको भी देख लेना मेरे प्यारे दोस्तों। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मेक इन इंडिया योजना की शुरुआत हुई थी 2014 में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन आता है, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? मेरे प्यारे दोस्तों युद्ध से संबंधित क्वेश्चन भी आपके हर एक एग्जाम में आ रहे हैं, तो बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन ए हो जाएगा 18 जून पंद्रह में दोस्तों हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आता है, नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? देखिए नीति आयोग से जो आपका है, नीति आयोग नहीं होगा, ये योजना आयोग होना चाहिए था, क्योंकि ये तो नीति आयोग की स्थापना तो दोस्तों 2015 में हुई थी, बट यहाँ पे योजना आयोग होगा, है ना, तो इसको करेक्ट कर लेना। योजना आयोग की स्थापना बताइए, क्योंकि ऑप्शंस के अकॉर्डिंग तो दोस्तों योजना आयोग ही बनेगा ना। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, पंद्रह मार्च 1950 में दोस्तों योजना आयोग की स्थापना हुई थी। फिर योजना आयोग से नीति आयोग बना दिया गया था, है ना, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए, बिंबिसार के समय में मगध की राजधानी क्या थी? तो ये भी पूछे जा रहे हैं भाई, इस प्रकार के क्वेश्चंस भी आ रहे हैं। फोर्टीन का राइट आंसर बताइए। राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा राजगीर। बिंबिसार के समय मगध की राजधानी क्या थी? राजगीर, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है दोस्तों, हरमनप्रीत सिंह किस खेल से संबंधित है? फिफ्टीन का राइट आंसर बताइए। हरमनप्रीत सिंह किस खेल से संबंधित है? तो पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन डी, हॉकी से संबंधित है, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आता है, भारत में जीएसटी दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों भारत में जीएसटी, देखिए जीएसटी से संबंधित क्वेश्चन कल भी पूछा गया था, तो जीएसटी दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, एक जुलाई को। तो right answer is option A, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, मनरेगा कार्यक्रम किस प्रधानमंत्री के शासन में शुरू हुआ था दोस्तों? तो मनरेगा की जो शुरुआत है वो किस प्रधानमंत्री के शासन में हुई थी दोस्तों? सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है दोस्तों, मनमोहन सिंह जी के समय में, यानी कि सी राइट आंसर होएगा सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ठीक है, चलिए अट्ठारहवां क्वेश्चन आता है, 2024 में कौन सी लोकसभा के चुनाव होंगे? देखिए अभी आपसे पूछा गया था दोस्तों, अभी तक कौन कितनी लोकसभा के चुनाव हो चुके हैं। तो अभी वर्तमान में दोस्तों जो लोकसभा चल रही है सत्रहवीं लोकसभा है, यानी कि 2019 में दोस्तों सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव हुए थे। तो 2024 में कौन सी लोकसभा के चुनाव होंगे? अट्ठारहवीं लोकसभा के। तो जब आपसे सत्रहवीं पूछ लिया तो अट्ठारहवीं भी पूछ सकता है, ठीक है ना, तो कंफ्यूज नहीं होना है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, वर्तमान में बिहार के गवर्नर कौन है? देखिए डेली एक गवर्नर से क्वेश्चन भी आपका बन रहा है। अभी तक बिहार के गवर्नर दोस्तों नहीं पूछे गए, ज़्यादातर स्टेट्स के गवर्नर पूछ लिए गए, जैसे उत्तर प्रदेश के पूछ लिए, वेस्ट बंगाल के तो दो बार पूछ लिए गया है। तो बिहार का भी दोस्तों नंबर आ जाएगा, क्योंकि अभी एग्जाम बहुत दिनों तक चलना है, तो आप याद कर लीजिए हर एक राज्य के गवर्नर और दोस्तों मुख्यमंत्री को, कि इस पर भी मैंने वीडियो बना दी है, वैसे देख लेना आप लोग, एक ही वीडियो में दोनों चीज़ कवर कराई थी। उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी फागू चौहान, तो बी राइट आंसर रहेगा दोस्तों उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। बीसवां क्वेश्चन है, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? मेरे प्यारे दोस्तों राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है?
तो बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राष्ट्रपति जी, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है? देखिए रासायनिक सूत्र से संबंधित भी एक क्वेश्चन डेली पूछा जा रहा है। अगर आप लोग बोलोगे तो एक वीडियो मैं बना दूंगा रासायनिक सूत्र पे भी, वैसे ऑलरेडी बना रखी है, फिर से बना दूंगा अगर आप लोग बोलोगे तो। और आप बता भी सकते हैं दोस्तों किस टॉपिक पर आपको वीडियो बनवानी है, मैं उसी टॉपिक पर आपके लिए वीडियो लेकर आ जाऊंगा। कमेंट बॉक्स में बता देना जिसके कमेंट ज़्यादा रहेंगे। इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए NaCl। तो बहुत ईजी है ये भी, है ना, इजी पेपर आ रहा है यार, डिफिकल्ट नहीं आ रहा है। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत किसने की थी? हरित क्रांति से संबंधित कल भी क्वेश्चन था दोस्तों, है ना, तो आज भी आ सकता है। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत किसने की थी? तो बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी सी सुब्रमण्यम, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। तेईसवां क्वेश्चन आता है, द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी दोस्तों? तेईसवां क्वेश्चन, तो द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत मेरे प्यारे दोस्तों कब हुई थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1985 में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, केसरी न्यूज़पेपर की शुरुआत किसने की थी? देखिए केसरी न्यूज़पेपर की शुरुआत दोस्तों किसने की थी? चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बाल गंगाधर तिलक जी ने, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों पच्चीसवां क्वेश्चन आता है, गणेशोत्सव की शुरुआत किसने की थी? देखिए गणेशोत्सव की शुरुआत दोस्तों किसने की थी? पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बाल गंगाधर तिलक जी ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा पच्चीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये आपको याद रखना है। तो अब एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग बताएंगे, ठीक है। क्वेश्चन यही रहेगा आपका अट्ठारहवां, दो हज़ार चौबीस में कौन सी लोकसभा के चुनाव होंगे? तो ये आपके लिए क्या है दोस्तों, टेस्ट क्वेश्चन है। तो फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। दोस्तों ये भी जरूर बताइए कि आप लोगों ने 25 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए। बहुत ज़रूरी है दोस्तों ये जानना कि आप लोग 25 में से कितना स्कोर कर पा रहे हैं, क्योंकि इसी पैटर्न पर आपका एग्जाम जो है वो बन रहा है और मैंने आपको हर एक उस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा है जिससे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो अगर आप लोग यहाँ पर अच्छा स्कोर कर पा, पा रहे हो दोस्तों, वैसे ही आप करेंगे एग्जाम में जा करके। तो अगर नहीं अच्छा कर पा रहे हैं तो कम से कम इम्प्रूवमेंट करने के लिए आपके पास समय है तो कर सकते हैं ना। तो आप लोग इम्प्रूवमेंट करने के लिए दोस्तों इस PDF को या तो परचेज कर लीजिए, या फिर मैं प्लेलिस्ट बता रहा हूँ, उस प्लेलिस्ट को देखिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। एक प्लेलिस्ट है दोस्तों जिसमें 180 वीडियो हैं, उन सभी Videos को देख लीजिए। ये 6000 के क्वेश्चन आंसर्स वाली PDF लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेंगे तो आपके पास आगे आने वाली सभी Videos के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।